हेलो दोस्तों, आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो जिन भी स्टूडेंट ने इस साल एडमिशन लिया है उनको कुछ बातों को ध्यान में रखना है कि उनको किस तरीके से जो है iti के एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, क्या एग्ज़ाम पैटर्न होते हैं, iti में scholership कैसे मिलती है और iti में जो है प्लेसमेंट कैसे मिलते हैं। इन तीन चार चीज़ों पे जो है आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि जिन भी स्टूडेंट ने इस साल न्यू एडमिशन लिया उनको इन बातों को ध्यान रखना चाहिए और इन बातों को जानना चाहिए ताकि उनको जो है काफ़ी बेनिफिट मिल सके। ठीक है, तो आइए एक एक करके हम जो है डिस्कशन कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं iti में scholership कैसे मिलती है। ठीक है, आपने देखा ही होगा कि आपके स्कूल में भी scholership मिलती होगी, उसी तरीके से Delhi ITI में भी scholership मिलती है। ये किस तरीके से मिलती है वो आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए तो iti में जो scholership है आपको यहाँ पे जैसे आपने अभी एडमिशन लिया है तो कुछ दिनों में दिसंबर के आसपास, दिसंबर जनवरी के आसपास जो है आपका एक एग्ज़ाम होता है, जो कि बेसिक ही आपके जो ट्रेड ट्रेड से रिलेटेड होता है। ठीक है, यानी जो भी आपने एक दो तीन महीने में जितना भी पढ़ा है उन्हीं को बेस में रखकर जो है आपका एक एग्ज़ाम लिया जाता है scholership का। यानी अगर उसके अंदर आप जो है पास हो जाते हैं, पास यानी सभी बच्चे पास ही हो जाते हैं लगभग, यानी जिसको भी scholership मिलते हैं मतलब क्लास में या iti के अंदर जो भी जो है फर्स्ट आता है तो उनको जो है ये scholership मिलती है और आगे जो है आपको स्टडी करने में, हाई एजुकेशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। ठीक है, तो scholership इस तरीके से जो है मिलती है कि आपका एग्ज़ाम iti के अंदर ही होगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होगी, कहीं अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी, iti के अंदर ही आपका हो जाता है scholership का एग्ज़ाम। ठीक है, एक और scholership होता है इसके अंदर जो कि आपका फॉर्म के थ्रू होता है, यानी टेंथ में जितने भी आपके परसेंटेज आए हैं उसके बेस पे से उसके बेस पे भी scholership भरा जाता है। ठीक है, वो जो है गवर्नमेंट के थ्रू आपको मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये दो चीज़ें ध्यान रखें बिल्कुल, जो भी अभी स्टूडेंट न्यू एडमिशन लिया है जिन भी स्टूडेंट ने। दूसरा एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है। ठीक है, एग्ज़ाम पैटर्न की हम बात करते हैं तो एग्ज़ाम पैटर्न आपका सीबीटी होता है। पिछले तीन सालों से जो है एग्ज़ाम सीबीटी हो रहा है। ठीक है, 2000 जो है बीस से स्टार्टिंग हुई थी सीबीटी एग्ज़ाम होने की। ठीक है, तो 2020 से जो है एडमिशन सॉरी एडमिशन नहीं, आपका एग्ज़ाम हो रहे हैं सीबीटी एग्ज़ाम पैटर्न। ठीक है, तो यहाँ पे आपको कंप्यूटर में जाना है, जैसे आपका सेंटर पड़ता है ना स्कूल के अंदर सीबीएसई बोर्ड, उसी तरीके से यहाँ से भी, यहाँ पर भी आपका सेंटर पड़ेगा। बस फ़र्क इतना ही होगा, आपको लिखने का एग्ज़ाम नहीं होगा, आपको सिर्फ टिक मार्क का होगा। चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उसमें से आपको एक पर क्लिक करके टिक करना है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपका एग्ज़ाम पैटर्न बनता है। और किस तरीके से तैयारी करनी है न्यू स्टूडेंट को, तो देखिए जो भी आपका बेसिक है यानी आपका जो थ्योरी है वो आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेनी है। ठीक है, तो बेसिकली जो भी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं आपके प्रश्न वो आपके बुक से ही आते हैं, ठीक है। और जो निमी पैटर्न है उससे आते हैं। अब निमी पैटर्न क्या होता है, देखिए निमी पहले एक पैटर्न चलता था जो सीबीटी एग्ज़ाम जब नहीं होते थे तो निमी पैटर्न बेस आता था, उसी तरह जैसे ही चार ऑप्शन दिए जाते थे उसमें से आपको क्लिक करना था, ठीक है। वही आपका निमी पैटर्न है। तो ये पहले जो है ऑफलाइन होते थे, लेकिन अब ऑनलाइन होने लग गए, यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम जब से होने लग गए। तो आपका निमी करके जो है एक ऐप है, उसके अंदर आप तैयारी कर लें। काफ़ी सारे जो क्वेश्चन होते हैं आपके निमी ऐप जो है उससे पूछे जाते हैं, ठीक है। स्पेलिंग देख लें, N I M I Nimi mock test, ठीक है। निमी मॉक टेस्ट और भारत स्किल करके ऐप है, इन दो ऐप के माध्यम से जो है आप अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं। अगर आपको गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करनी है या गवर्नमेंट लाइन में जानी है तो इससे जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपको मिलेगी। ये दो ऐप का जिनका मैंने आपको नाम बताया, इन दोनों से अगर आप तैयार करते हैं तो काफ़ी अच्छे खासे आपके परसेंटेज बन जाते हैं। 80 से 90 परसेंट आपके परसेंटेज बन जाते हैं, जो कि गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको तैयारी करनी है, भारत स्किल, निमी पैटर्न, और जो आपके टीचर करवाएं, जो बेसिक नॉलेज है जो कि बुक्स से मिल जाती है आपको, उससे आप तैयारी करें। तो इस तरीके से जो है आपको तैयारी करनी है। आपकी जब भी एग्ज़ाम हो गया आप हमारे चैनल से जुड़े हैं, आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बेसिकली जो आपके एग्ज़ाम होते हैं वो जुलाई के अंदर होते हैं, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखें, आपके जुलाई के अंदर एग्ज़ाम है, तो अभी काफ़ी दिन है, अभी न्यू एडमिशन लिया है आपने, तो अच्छी तरीके से iti घूमें, देखें iti की क्या एनवायरनमेंट है और iti को अच्छे तरीके से जानें, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखें, इसके अंदर मैंने टाइमिंग की नहीं बताया, तो आपकी जो टाइमिंग है iti की साढ़े आठ से लेकर आपका पाँच बजे तक जो है ये जो है टाइमिंग होती है iti की, ठीक है। तो अगर आप कंफर्टेबल हैं तभी जो है इसको करें। उसके बाद बात करते हैं iti में प्लेसमेंट कैसे मिलती है। ये मई है, सॉरी यहाँ पे गलती हो गई है, ये मई है, ठीक है। iti में प्लेसमेंट कैसे मिलती है, तो देखिए जब भी आपका एग्ज़ाम हो जाता है, ठीक है, जैसे आपने जो है कोर्स पूरा हो गया, आपका एग्ज़ाम हो गया, उससे पहले ही जो है एक दो महीने पहले ही जो है कंपनी आनी स्टार्ट हो जाती है और आपका इंटरव्यू लेना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो उस तरीके से जो है आपको प्लेसमेंट मिलती है। और जब भी जो है आपके एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद आपके जो टीचर होते हैं वो आपको बुलाते हैं, ग्रुप में होते हैं, उसके अंदर मैसेज भेजेंगे आपके कि इस दिन जो है ये कंपनी आने वाली है, आपको आना है इंटरव्यू के लिए, ठीक है। तो आपको जाना है, इंटरव्यू देना है और आपका इस तरीके से जो है सिलेक्शन होता है। तो इस तरीके से जो है iti वाले छात्रों को प्लेसमेंट मिलती है, जो कि आपके कैंपस से ही मिल जाएगी। जिन भी iti में आपने एडमिशन लिया है उसी iti के अंदर जो है बाहर से जो है कंपनी आएंगी और वहाँ से आपको प्लेसमेंट भी मिल जाएगी, ठीक है। और वैसे दिल्ली की भी कंपनी आती हैं, जो इंडिया की कंपनी आती है, आउट ऑफ इंडिया की भी कंपनी आती हैं, ठीक है, जो कि आपको लेकर जाएंगी, ठीक है।
तो ये जो है अच्छे अच्छे जो कॉलेज हैं उनमें जो है आउट ऑफ कंट्री की जो है कंपनी आती है जो कि आपको इंडिया से बाहर ले जाने में आपको मदद करती है। उससे पहले जो है आपको तैयारी अच्छी तरीके से करनी है और अपनी स्किल को डेवलपमेंट करना है, ठीक है, तभी जो है आपको प्लेसमेंट मिलती है। और एक बात और ध्यान रखें कि जो भी स्टूडेंट जो इंजीनियर लाइन में है तो उनको जो है आपको शनिवार संडे की जो छुट्टी होती है तो आपको जो है अपने आसपास के वर्कशॉप ढूंढ लेना है, वहीं पे जो है आपको स्किल को डेवलपमेंट करना है अपने आप को, ठीक है, खाली नहीं बैठना है। तो ये दो तीन चीज़ें जो है आप कर लेते हैं तो आपको डेफिनेटली जो है आपको प्लेसमेंट मिल जाती है और अच्छी कंपनी में आपको जॉब लग सकती है, ठीक है। अगर जो बच्चे सोच रहे हैं कि iti में जान जाकर जो है जॉब मिल जाती है तो ऐसा नहीं है। जब तक आपका स्किल डेवलपमेंट नहीं होगा, अच्छे तरीके से आप सीखेंगे नहीं, तब तक आपको जो है प्लेसमेंट नहीं मिलेगी। तो इन बातों का ध्यान रखें। और बाकी फिर भी अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी तरीके से कोई डाउट होता है कमेंट में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक भी दिया गया है, वहाँ पर भी जाकर मुझसे अपने पर्सनली जो है डाउट क्लियर कर सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाली जब भी हमारी वीडियो रहेगी आप तक टाइम टू टाइम पहुँच सके।